जी हां दोस्तों, आपको स्पर्श पेंशन से संबंधित सारी सुविधाएं बैंकों के द्वारा दी जाएंगी। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, डिफेंस पेंशनर्स के लिए खुशखबरी है। Government of India ministry of defence ने बड़ी पहल करी है, बड़ा कदम उठाया है। जैसा कि आपको पता ही है कि डिफेंस पेंशनर्स का pension data Sparsh pension portal पर माइग्रेट हो रहा है। नया पेंशन सिस्टम होने के कारण डिजिटल प्रणाली और शुरुआती जटिल प्रक्रियाओं के चलते जो खासकर रूरल एरियाज में रहते हैं, दूर दराज के एरिया में रहते हैं और वयोवृद्ध जो डिफेंस पेंशनर हैं उनको जो है काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था। तो इन समस्याओं को देखते हुए डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से एक बड़ा कदम लिया गया है। और दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है, मैं अपने चैनल के माध्यम से डिफेंस पेंशनर की समस्याएं, उनकी आवाज़ बीच बीच में उठाता रहता हूं और आप लोगों के प्रयासों के कारण जब आप इसको शेयर करते हैं तो ये चीज़ें जाती हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस तक भी जाती हैं, सरकार के पास भी जाती हैं, PCDA में भी जाती हैं, वो इस पर विचार करते हैं और उन समस्याओं को दूर करने के लिए गवर्नमेंट और डिपार्टमेंट की तरफ से भी बीच बीच में बड़े इनिशिएटिव लिए जाते हैं। और दोस्तों, हम इसीलिए अपनी वीडियोज़ को शेयर करने के लिए कहते हैं ताकि आप ही लोगों की आवाज़, आप लोगों की समस्याएं सरकार के पास जाएं, डिपार्टमेंट के पास जाएं। अब मैं आपको बताता हूं कि सरकार ने वो बड़ी पहल क्या की है। जी हां दोस्तों, आप ये देख रहे होंगे रक्षा मंत्रालय की तरफ से प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो में 21 सितंबर 2022 को इसे रिलीज किया गया है। इसमें आप हेडिंग देख रहे होंगे, रक्षा मंत्रालय ने स्पर्श पहल की पहुंच बढ़ाने के लिए bank ऑफ बड़ौदा और HDFC bank के साथ समझौता ज्ञापन यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर किए। और दोस्तों, इस MOU के तहत 14,000 से ज्यादा bank की शाखाएं आपको sparsh service centre की सुविधाएं देंगी। जी हां दोस्तों, आपको स्पर्श पेंशन से संबंधित सारी सुविधाएं बैंकों के द्वारा दी जाएंगी। इसमें चाहे आपका स्पर्श पेंशन से संबंधित कोई इंक्वायरी हो, आपका लॉगिन करना हो, आपका पेंशन डेटा वेरिफिकेशन करना हो, आपका लाइफ सर्टिफिकेट इसमें देना हो, आपकी कोई भी ग्रीवेंसेज हैं पेंशन से संबंधित, कोई भी समस्याएं हैं, उसको जो है इन्हीं सर्विस सेंटरों के द्वारा पोर्टल पर रजिस्टर किया जाएगा। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि अभी तक State Bank of India, Punjab National Bank और कोटक महिंद्रा Bank के 800 से भी ज़्यादा सर्विस सेंटर इस पर काम कर रहे थे, जिसमें कि अब MOU के तहत 7900 से ज़्यादा bank ऑफ बड़ौदा की और 6300 से ज़्यादा HDFC bank की शाखाएं भी सर्विस सेंटर के रूप में कार्य करेंगी। और दोस्तों, मैं आपको यह बता दूं कि जो भी सेवाएं आपको सर्विस सेंटर में दी जाएंगी वह निःशुल्क होंगी। इसका जो भी चार्ज होगा गवर्नमेंट की तरफ से bank को दिया जाएगा। मैंने सुना है कि कई साइबर कैफे वाले बहुत ज़्यादा चार्ज कर रहे हैं डिफेंस पेंशनरों से लॉगिन पासवर्ड बनाने में, उनका पेंशन डेटा वेरिफिकेशन करने में। तो आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, आप जो है ऑथराइज सर्विस सेंटर में जाइए, कॉमन सर्विस सेंटर में जाइए। 4.5 लाख से भी ज़्यादा कॉमन सर्विस सेंटर नियुक्त किए गए हैं, ऑथराइज किए गए हैं स्पर्श पेंशन की सर्विस देने के लिए। आप पोर्टल पर जाकर इनका एड्रेस निकाल सकते हैं और नियरेस्ट सर्विस सेंटर या कॉमन सर्विस सेंटर में इन सेवाओं का लाभ ले सकते हैं। और दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको यह भी बता दूं कि रक्षा सचिव डॉक्टर अजय कुमार जी ने कहा है कि उनका टारगेट इस सितंबर की अंत तक, यानी कि सितंबर 2022 के अंत तक 17 लाख डिफेंस पेंशनर्स का पेंशन डेटा Sparsh में माइग्रेट करने का है। और आपको बता दूं कि अभी तक जो है तकरीबन 11.5 लाख जो हैं हो चुके हैं और अब आप लगा सकते हैं कि 5.5 लाख को अभी जो है सितंबर में माइग्रेट कर दिया जाएगा। अगस्त में भी 5.5 लाख के करीबन डिफेंस पेंशनर्स को माइग्रेट किया गया था। आपको पता ही है, कई मुझसे पूछ रहे थे कि सर हमारा माइग्रेशन कब होगा, तो आपका इंतजार भी खत्म होने वाला है। और बाकी जो 15 लाख डिफेंस पेंशनर्स बचेंगे उनका सितंबर के बाद माइग्रेशन चलता रहेगा। तो दोस्तों, ये गवर्नमेंट की अच्छी पहल है, हम इसका स्वागत करते हैं और उम्मीद करते हैं कि इसी प्रकार से गवर्नमेंट नए नए इनिशिएटिव लेती रहेगी, नई पहल करती रहेगी, ताकि डिफेंस पेंशनर्स को किसी प्रकार की दिक्कत ना आए। और उनसे यह भी आग्रह करता हूं कि जब इतनी बड़ी मात्रा में डिफेंस पेंशनर्स का पेंशन डेटा Sparsh में माइग्रेट किया जा रहा है, तो Sparsh पोर्टल में जो टेक्निकल इशूज आ रहे हैं उनको अपग्रेड किया जाए, उसको यूजर फ्रेंडली बनाया जाए और इसकी प्रक्रियाओं को आसान किया जाए। तो दोस्तों, आज की वीडियो मैं यहीं पर समाप्त करता हूं। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर कर देना। जल्द मिलूंगा नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।